नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय कार्यक्रम आर पार। अगर मौजूदा सियासत को क्रिकेट की भाषा में समझाने का प्रयास करें तो विपक्ष अभी टीम सिलेक्शन में जुटा हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ bjp और nda बल्ला लेकर मैदान में उतर चुकी है, जिसकी साफ-साफ झलक आज संसद में प्रधानमंत्री मोदी के भाषण में देखी जा सकती थी। nda के लिए 400 का आशीर्वाद और congress को 40 सीट की चुनौती देकर प्रधानमंत्री मोदी ने 2024 के चुनाव के लिए अपनी मंशा साफ कर दी है। पीएम की स्पीच में कल, आज और कल की क्रिस्टल क्लियर तस्वीर देखने को मिली और इसके दम पर मोदी सरकार 3.0 यानी मोदी सरकार की तीसरी टर्म का दावा भी ठोक डाला गया। लेकिन इसी बीच खबर है कि उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश से bjp को गुड न्यूज मिलने वाली है। चर्चा है कि जयंत चौधरी सपा का दामन छोड़ने का इरादा बना चुके हैं और रालोद अब bjp की शरण में आ सकती है। दूसरी तरफ चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी nda के गठबंधन का हिस्सा हो सकती है, यानी 2024 के महामुकाबले से पहले nda की ताकत लगातार बढ़ती जा रही है। तो दूसरी तरफ टीम विपक्ष में एक के बाद एक विकेट गिरते जा रहे हैं, बुरी खबरों का दौर जारी है। शरद राव पवार के हाथ से अब पार्टी और नाम और निशान ऑफिशियली छिन चुका है। अरविंद kejriwal को कोर्ट ने पेशी का ऑर्डर सुना दिया है और हेमंत सोरेन पहले ही ईडी की गिरफ्त में है। तो आज इन तमाम मुद्दों पर देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल बहस, एक तरफ मोदी की हुंकार है और दूसरी तरफ विपक्ष क्यों लाचार है। आज का आर पार इसी पर व्यूअर्स और बड़ी खबरों का दिन है आज।
बहुत ध्यान से सुन रहा था kharge जी उस दिन मैं। लोकसभा में मनोरंजन जी जो कमी हमें खल रही है उस दिन आपने पूरी कर दी।
देश को मोदी की गारंटी,
मेरी गारंटी है, मोदी की गारंटी है, 80% डिस्काउंट से जो दवाइयां मिल रही हैं, जिसका लाभ मध्यम वर्ग गरीब को मिल रहा है, वो मिलता रहेगा। मोदी की गारंटी है कि किसानों को जो सम्मान निधि मिल रही है वो सम्मान निधि चालू रहेगी।
राहुल पर स्टार्टअप वाली चुटकी,
युवराज को एक स्टार्टअप बना करके दिया है।
अब वो नॉन स्टार्टर है, न तो वो लिफ्ट हो रहा है न वो लॉन्च हो रहा है।
देश तोड़ने वाली सोच पर वार,
देश को तोड़ने के लिए, राजनीतिक स्वार्थ के लिए नए नैरेटिव गढ़े जा रहे हैं। हमारा टैक्स, हमारे मनी किस भाषा में बोला जा रहा है। देश का भी कोई कोना, देश का कोई क्षेत्र विकास से वंचित रह जाएगा तो देश विकसित नहीं हो सकता है।
नेहरू युग की दिलाई याद,
नेहरू जी ने एक चिट्ठी लिखी थी और ये चिट्ठी मुख्यमंत्रियों को लिखी थी। मैं किसी भी आरक्षण को पसंद नहीं करता और खासकर नौकरी में आरक्षण तो कतई नहीं। सीताराम केसरी अति पिछड़ी जाति से उठा करके फुटपाथ पर फेंक दिया गया।
पीएम की जबानी congress की कहानी।
पश्चिम बंगाल से चैलेंज आई है कि congress चार सौ चालीस पार नहीं कर पाएगी। मैं प्रार्थना करता हूं कि आप 40 बचा पाए।
आज संसद में प्रधानमंत्री मोदी ने चुन चुन कर प्रहार भी किया, 10 साल का हिसाब भी दिया और भविष्य का खाका भी खींच दिया। लेकिन विपक्ष मोदी के भाषण पर तिलमिला उठा।
वो उस congress को क्या कहेंगे जिसने इस देश को आज़ादी दिलाई।
प्रधानमंत्री का स्पीच प्रधानमंत्री का होना चाहिए। ये bjp के नेता का स्पीच है और चुनाव का स्पीच है।
ये ग्रैंड डिक्लेरेशन नहीं था, उनका पोस्टमार्टम था।
तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। चुनावी घड़ी आई, सियासी जोश हाई।
चुनावी घड़ी आई, चुनाव और सियासी जोश आई, और अब वक्त है आज के भाषण के विश्लेषण का। इतिहास की बात, पंडित नेहरू को आरक्षण विरोधी बताया, ओबीसी की अनदेखी का गंभीर आरोप भी लगाया, भारत रत्न में भी परिवारवाद का आईना दिखाया। इंदिरा गांधी और पंडित नेहरू ने खुद को भारत रत्न दे दिए थे। चीन को जमीन देने पर भी सवाल उठाया। वर्तमान का हिसाब, 370 के खात्मे को बड़ी कामयाबी बताया और वो बड़ी कामयाबी भी है नरेंद्र मोदी के शासन की। 25 करोड़ लोगों की गरीबी के जंजाल से निकालने की बात कही, देश को दुनिया की टॉप 5 इकोनॉमी में पहुंचाया, टूरिज्म को इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा बनाया। भविष्य का ब्लूप्रिंट, इसमें पहली बार मोदी 3.0 का जिक्र हुआ। उसके बाद 5 साल में देश में बुलेट ट्रेन देखेगा, यह भी बात कही गई। देश को टॉप 3 इकोनॉमी में पहुंचाने का टारगेट पे बात की गई। congress में एक जोरदार चुटकी ली गई, राहुल की फेल स्टार्टअप से तुलना की गई, congress को 40 सीटें बचाने की चुनौती दी गई, congress के नेता और नीति की कोई गारंटी नहीं है, यह भी कहा गया। और mamta बनर्जी तो खुद कह चुकी है कि congress 40 भी बचा पाएगी क्या? congress में अहंकार है, ये किसी और ने नहीं कहा, mamta बनर्जी ने कहा है। बड़ा सवाल, इतिहास, वर्तमान और भविष्य के बहाने मोदी ने चुनावी लाइन और लेंथ को तय कर दिया है क्या? और जो 400 का आंकड़ा नरेंद्र मोदी ने सेट किया है, क्या उसी की तरफ आगे बढ़ रही है bjp? गौरव भाटिया है मेरे साथ, तहसीन पूनावाला है मेरे साथ, मेरे साथ अनुराग भदौरिया है, प्रियंका कक्कड़ है प्रवक्ता आम आदमी पार्टी की, रोहित अग्रवाल है नेता रालोद के, आरएलडी के, और बड़ी खबर भी आ रही है जयंत चौधरी के खेमे से। मैं सीधा रुख करता हूं आपका गौरव भाटिया। गौरव भाटिया, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, आंध्र भी नहीं छोड़ेंगे, जयंत चौधरी भी नहीं छोड़ेंगे, नीतीश बाबू भी नहीं छोड़ेंगे। अनुराग जी जाए तो जाए कहां, करे तो करे क्या?
नहीं अमीश जी, देखिए मैं एक बात जरूर कहूंगा, आज हमारे पास वो तिकड़ी है।
उसका हारना, जनता हमारे हमारे साथ है और कोई कहीं नहीं जा रहा है।
बोलिए गौरव, आप बोलिए।
अमीश जी आवाज बीच में कोई बोल रहा है, प्लीज कोई बोल रहा है चुप करा दीजिए, धन्यवाद। देखिए आज जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने संसद के पटल पर अपनी बात रखी तो मैं ये समझता हूं एक आत्मविश्वास छलक रहा था और ये स्पष्ट था कि कोई हैट्रिक लगाएगा तो वो श्री नरेंद्र मोदी जी और भाजपा और nda लगाएंगे। और हमारे पास जब हैट्रिक की बात होती है तो ऐसी तिकड़ी है, नरेंद्र मोदी जी हर दिल की धड़कन है नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी आधुनिक राजनीति के चाणक्य, और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी जो मेहनत और कर्मठता की पराकाष्ठा है। दूसरी तरफ तिकड़ी है kharge जी, रिमोट कंट्रोल वाले प्रेसिडेंट, सोनिया गांधी तीन साल से रायबरेली नहीं गई, RAHUL GANDHI अमेठी से चुनाव हार गए और लॉन्च नहीं होते ऐसे डिफेक्टिव प्रोडक्ट। पर एक बड़ी बात है, आपने कहा ना जब से घमंडिया बना है, देखिए इनका हश्र क्या हुआ है। आप जानते हैं मिलिंद देवरा, मिलिंद देवरा छोड़ के गए हैं जब भारत तोड़ो अन्याय यात्रा की शुरुआत हुई। nitish kumar जी जिनकी वाहवाही ये करते थे, जो सूत्रधार थे, वो हमारे साथ आ गए। mamta बनर्जी ने पश्चिम बंगाल में कह दिया मैं अकेले चुनाव लड़ूंगी। भगवंत मान जो पापी आपके मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनके पास तालमेल नहीं है, इनकी ट्यूनिंग नहीं है, जो बड़ी बात है। और एक चीज और बताऊं, एक खेल होता है चिड़िया उड़, ऐसा लगता है घमंडिया कह रही है लीडर उड़, लीडर उड़ क्यों हो?
जी जी
आप याद करिए जब घमंडिया बना उसके बाद अजीत पवार जी हमारे साथ आ गए। बिहार जब भारत तोड़ो अन्याय यात्रा पहुंची तो क्या हुआ, nitish kumar जी छोड़ के चले गए। अब तो जो खबर आ रही है, अभी खबर है, कोई बड़ी बात नहीं है कि और घटक दल घमंडिया के छोड़ दे। हर कोई ये जानता है जीत की गारंटी, विकास की गारंटी, ईमानदारी की गारंटी कोई है तो नरेंद्र मोदी जी हैं। और ये भी हमारी बात करते हैं और हम भी हमारी बात करते हैं और जनता भी हमारी बात करती है।
ठीक है, अनुराग, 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 अनुराग को मौका, अनुराग को मौका देना पड़ेगा क्योंकि जी, अनु, अनुराग जी,
ये तो अपनी खुद बात नहीं करते।
देखिए
क्या आपको लगता है बिहार में भारत जोड़ो यात्रा यानी न्याय यात्रा पहुंच रही थी तो नीतीश जी छोड़ गए, रांची पहुंच रही थी तो सोरेन साहब जेल चले गए, उत्तर प्रदेश पहुंच रही है तो जयंत चौधरी टाटा बाय बाय कर रहे हैं।
जी,
अब ये लगभग लगभग तय है कि वो सपा के साथ नहीं रहेंगे, india alliance में नहीं रहेंगे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का हाल ये हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी की गारंटी में बंधी हुई है भ्रष्टाचार और जोड़ तोड़ की घंटी। ये गारंटी की घंटी बजाएंगे और जनता का पैसा अपनी अंटी में ले जाएंगे। अब सवाल है, इनसे ये पूछिए कि जो मुद्दे हैं, जैसे एक सवाल है और अमीश जी आप इस पे टिकिएगा जरूर, बदायूं में आपने देखा एक सांसद जी किस तरह से पीएम आवास के जो आवास दिए जाते हैं, एक दादी माँ को दे रहे थे और दादी माँ से पूछा भाई किसी ने पैसा तो नहीं लिया? उन्होंने कहा हाँ भैया बेटा हमसे तीस हजार रुपया लिया गया है बेटा। बोले एक लाख तीस हजार का पीएम आवास होता है और तीस हजार उनसे घूस ले लिए गए दादी माँ से। मत सोचिए आप, एक बूढ़ी बुजुर्ग हमारी माँ से तीस हजार रुपए घूस से भारतीय जनता पार्टी के लोग ले लेते हैं और उनको उन तो ये किसको छोड़ते होंगे आप, आप सोच लीजिए।
नहीं नहीं, अभी आप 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 तीस हजार की घूस पे चिंतित हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन मैं पूछ रहा हूं आपके पास कुछ नहीं बच रहा।
दूसरी घटना बता दूं, अमेठी में एक गरीब आदमी पीएम आवास मिला जिसको, और पीएम आवास में बेचारे को घर बना, छत डालने के लिए पैसा नहीं था तो दिल्ली आया कमाने के लिए कि दिल्ली से पैसा कमाएंगे तो अपने घर में छत डालेंगे, और बुलडोजर से घर उड़ा दिया, बुलडोजर घर तोड़ दिया।
देखिए अनुराग, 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 जो प्रश्न हो उत्तर भी उसी, कृपया एक कृपा करें व्यूअर्स पे, जो प्रश्न हो उसी पे उत्तर दीजिए।
अरे पीएम आवास भी इलीगल बनता है क्या उत्तर प्रदेश के अंदर में, ये मैं पूछना चाहता हूं।
अनुराग जी, आपके साथ समस्या यही है कि आप जवाब ही नहीं देते सवाल का।
तीसरी बात,
आप मन में तय करके आते हैं कि आज मुझे क्या बोलना है, मैं उसके अलावा कुछ नहीं।
किस बात का सवाल?
मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आरएलडी आपका खेमा छोड़ के जा रही है, जवाब क्या है इस बात का?
देखिए, देखिए भारतीय जनता पार्टी, देखिए भारतीय में मुझे पूरा यकीन और विश्वास है, सुनिए, मुझे पूरा यकीन और विश्वास है आरएलडी किसान, चूंकि उनके जो आरएलडी है, आरएलडी किसानों के हित की बात करने वाली पार्टी है और किसानों के ऊपर जो भारतीय जनता पार्टी ने अत्याचार अन्याय किया, किसानों के रास्ते में कील कांटी बिछाए, उनको खालिस्तानी पाकिस्तानी बोला, कितने ना जाने कितने किसानों की मौतें हुई।
पंद्रह सेकेंड आपके पास, बोलिए, फिर ऑडियो डाउन करिएगा पीसीआर। जी जी, विश्वास, विश्वास तेजस्वी यादव को भी था, नीतीश जी छोड़ के नहीं जा रहे। बड़ी खबर, nda से जुड़ सकते हैं जयंत चौधरी, इस समय की बड़ी खबर है।
मुझे पूरा यकीन विश्वास है आरएलडी छोड़ के नहीं जाएगी।
दो लोकसभा सीटें और एक राज्यसभा सीट पर बात पक्की होती हुई दिख रही है। और दूसरा ऑफर है पार्टी मर्ज करने का भी, दूसरा ऑफर है पार्टी मर्ज करने का भी, जिस पर विचार कर रही है रालोद। क्या पार्टी bjp के साथ मर्ज कर सकती है? क्योंकि आरएलडी के लीडरशिप को ऐसा लग रहा है कि सपा के साथ उसे एक सीट भी नहीं मिलेगी, इसलिए जाना समझदारी होगी, bjp के साथ जुड़ना समझदारी होगी। बड़ी खबर इस समय की, और आप देखिए एक भी बयान ऑफिशियली उसके बाद नहीं आया है बीते 24 घंटे में जयंत चौधरी की तरफ से कि हम नहीं जुड़ने जा रहे हैं। और खबर यह है कि बीते सोमवार मुलाकात हुई है जेपी नड्डा और अमित शाह के साथ जयंत चौधरी की। यह इस समय की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बीते सोमवार मुलाकात हुई है। मेरे साथ रालोद के प्रवक्ता भी हैं, नेता भी हैं, मैं उनका भी रुख करूंगा। लेकिन गौरव भा-, गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, ये दबाव है या आपको लगता है ये प्रभाव है?
अमित जी, आपको मालूम है, अगर आप किसी नागरिक से पूछेंगे तो वो कहेगा नरेंद्र मोदी जी वापस आएंगे। भाजपा के सारे कार्यकर्ता यही कहते हैं, मीडिया से पूछिए वो भी कहेगा। और मेरे साथी यहाँ तहसीन बैठे हैं, अनुराग भदौरिया बैठे हैं, अगर आप इनसे टीवी का कैमरा ऑफ करेंगे और उसके बाद पूछेंगे सच बताओ, तो ये भी यही कहेंगे अमित जी आएंगे तो मोदी जी ही। और मैं वजह बताता हूं, देखिए, जब अपने काम पे आत्मविश्वास आपका होता है तो आप संसद के पटल पर जहां रिकॉर्ड होता है एक एक शब्द, आप कह सकते हैं कि 370 सीटें हमारी आएंगी।
जनता ने मन बना लिया भारतीय जनता पार्टी को हराने का। आप पार्टी।
नरेंद्र मोदी जी ने कहा nda की 400 आएंगी, पूरी डिबेट खत्म हो जाएगी, गारंटी दे रहा हूं। सपा ये नहीं बोल पाएगी कि हमारी 70 सीटें आएंगी, ना पापी आप बोल पाएगी, ना congress बोल पाएगी।
ठीक है,
क्यों मालूम है? इनको बात करनी है केवल भाजपा की, लेकिन नरेंद्र मोदी जी पुनः प्रधानमंत्री बनेंगे।
लेकिन गौरव गौरव जिन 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 से आप लड़ते थे, जेडीयू से आप लड़ते थे, आरएलडी के साथ आप लड़ते थे, लेकिन अब सबको साथ ले रहे हैं, ये भी तो समझिए। अब रोहित अग्रवाल के साथ दोस्ती निभानी पड़ेगी आपको।
अरे लड़ाई विचारधारा की होती है। मैं बताता हूं, मैं बताता हूं लड़ाई किस चीज की होती है। लड़ाई विचारधारा की होती है, और विचारधारा ये बिहार में जंगल राज खत्म होगा जो आरजेडी फैलाता था, और ओबीसी पिछड़े वर्ग की बात आज करी ना नरेंद्र मोदी जी ने। आप एक सवाल पूछिएगा, सपा से टूटी साइकिल घंटी भी नहीं लगी है, कबाड़ी की दुकान पे पड़ी है, उनसे पूछिएगा यादव परिवार के बाहर के किस सदस्य को अध्यक्ष बनाया जब से समाजवादी पार्टी बनी है। आप बताइए, कोई पिछड़ा बना है क्या?
जी, बड़ी खबर, एक बड़ी खबर आ रही है, उस खबर की तरफ मैं रुख करूंगा, लेकिन आम आदमी पार्टी की नेता के पास मुझे जाना पड़ेगा।
केवल यादव परिवार का सदस्य ही अध्यक्ष रहेगा।
उससे पहले मेरे साथ प्रियंका है। प्रियंका कक्कड़, एक तरफ तो 370 सीटों की बात हो रही है, दूसरी तरफ भ्रष्टाचार पे वार हो रहा है, ईडी की कार्रवाई हो रही है, कोर्ट ने भी कह दिया कि अरविंद kejriwal जी को कोर्ट में पेश होना होगा। क्या कहना चाहती हैं आप? चौतरफा दबाव है।
अमीश जी सभी को नमस्ते। अमीश जी ये तो गलत है कि भ्रष्टाचार पे वार हो रहा है। भ्रष्टाचार पे वार होता तो अजीत पवार आज जेल में होते, भ्रष्टाचार पे वार होता तो हेमंत बिस्वा शर्मा की ऑनगोइंग चल रही होती इन्वेस्टिगेशन, भ्रष्टाचार पे वार होता तो छगन भुजबल की फाइल कोर्ट ईडी में ना कहती कि खो गई और केस वापस लेना है। भ्रष्टाचार हो रहा होता तो, भ्रष्टाचार पे वार होता तो नवाब मलिक जी के केस में ईडी कोर्ट में ये नहीं कहती कि उनको बेल पे ऑब्जेक्शन नहीं है जब वो भाजपा ज्वाइन कर गए। तो ये भ्रष्टाचार पे वार नहीं है, ये वार है विपक्ष पे, विपक्ष की हर मुखर आवाज को दबाने के लिए।
जी।
दो साल से इनकी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज एक चवन्नी की रिकवरी नहीं कर पाई है। ये पीएमएलए के कानून में इन्होंने ऐसे संशोधन कर दिए कि किसी को भी लंबे समय तक जेल के अंदर रखा, रखा जा सकता है जब तक ईडी कोर्ट में ये नहीं कहेगी कि उनको बेल पे ऑब्जेक्शन नहीं है, और वो तभी होगा जब आप भाजपा ज्वाइन कर लेंगे, जो हम करने से मना करते हैं। <clears throat> ये हो गया एक जवाब। दूसरा देखिए, आ, ये तो बिल्कुल फैक्ट्स हैं कि आज देश 50 ईयर की लोएस्ट सेविंग से गुजर रहा है। ये फैक्ट्स हैं कि 50 ईयर की हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट देश में है।
जी
ये फैक्ट्स है कि ये फैक्ट्स है कि पेट्रोल की कीमत 100 पार हो चुकी है। ये फैक्ट है कि डॉलर के मुकाबले आज रुपया बिल्कुल वीक हो चुका है, 83 रुपी प्लस है। ये फैक्ट है कि देश में मैन्युफैक्चरिंग एमएसएमई सेक्टर बुरी तरह से चरमरा रहा है और 1971 के दर पे मैन्युफैक्चरिंग देश में चल रही है।
जी,
ये फैक्ट है कि एफडीआई पुल आउट कर चुके हैं हमारे देश से, लोएस्ट चल रहे हैं इस टाइम।
अब मेरे
तो ये
प्रियंका जी, अब मेरे मेरे सवाल का भी जवाब दे दीजिए। जो आज कोर्ट ने कहा है, राउज एवेन्यू कोर्ट ने, क्या आपको लगता है कि अब अरविंद जी को ईडी के सामने पेश होना ही होगा? सत्रह फरवरी को सम्मन्स दिए गए हैं कोर्ट में पेश होने के, लेकिन उसी के बीच में अगर ईडी का एक और सम्मन आता है तो क्या करेंगे आप?
देखिए, अब तो कोर्ट में मामला चला गया है, कोर्ट की संज्ञान में है, कोर्ट जवाब मांगेगा तो हम कोर्ट को जवाब देंगे और कोर्ट को हम बताएंगे कि कैसे भाजपा प्रवक्ता जो यहाँ पर बैठे हैं, सो आजकल जो भाजपा प्रवक्ता हैं जैसे गौरव भाटिया जी, ये जब प्रेस वार्ता करते हैं बता देते हैं कि आज समन आएगा, आज अरेस्टिंग होगी, तो हम बता देंगे कि समन कहाँ से आ रहे हैं, हम बता देंगे उन समन्स में क्या इलीगैलिटी है।
लेकिन आप कह रहे थे प्रियंका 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 जी, आप आप बार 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 आप कह रहे थे, एक जगह गौरव भाटिया।
मैं उत्तर दे दूं प्लीज, अमीश जी उत्तर देने दीजिए, बार बार उनसे प्रश्न करेंगे तो उत्तर नहीं दे पाएंगे, प्लीज।
ये बीच में इतना उतावलापन क्यों हो जाता है इनको? इनको शांत कराइए, मैं इनके बीच में नहीं बोली, इनको तमीज ही नहीं है। सारे भाजपाइयों का ये क्राइटेरिया है क्या बदतमीजी का?
नहीं देखिए, एक एक एक
इनको शांत कराइए
अरे
करके
जी।
दांत लगा के आइए, डेंचर वाली
बताइए अमीश जी।
नहीं नहीं नहीं, पर्सनल कमेंट
प्रवक्ता, तमीज से बात करें अमीश जी, पहले इनसे कहिए
अरे
कोई ना करे, मेरा
तमीज से बात
मिस इंडिया
निवेदन है।
करें, डेंचर लगाए अपने, हाँ डेंचर लगाए, गिलास में पड़े धो के, कल रात में खाना खाया अभी लगा हुआ है।
चुप हो जाइए। अरे ये कैसे, ये कैसे इनकी शब्दावली, मतलब आपको लैंग्वेज आप यूज करने की कोशिश कीजिए।
चुप कराइए बदतमीज प्रवक्ता को,
मिस इंडिया चुप करो,
हम क्यों इस तरह की भाषा का
इनको आप चुप
मिस इंडिया
इस्तेमाल कर
कराइए अमीश जी, बदतमीज है ये एक नंबर की, और इनको जवाब दिया जाएगा, चुप रहिए।
चुप करो, शांत कराइए मिस इंडिया को। मिस इंडिया बैठ जाओ, मिस इंडिया बैठ जाओ, मिस इंडिया बैठो, चुप कराइए इनको।
अरे अच्छा मिस्टर इंडिया हो, अरे इनकी मूछें हैं, मिस्टर इंडिया है
ये बीच में क्यों बोल रहे हैं हमारे?
नहीं,
मिस इंडिया,
ये, अरे दाढ़ी
ये देखिए, ये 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 ये
मिस
भी है इसकी, ये
प्लीज, ये
इंडिया चुप रहिए।
देखिए, अरे ये मिस्टर
अलाउड नहीं है, ये अलाउड नहीं है।
अरे अमीर जी कहाँ ये इमेच्योर बच्चों को आप ले आते हैं, बीच में जंप करने
इंडिया है, मिस्टर इंडिया में है ये, नहीं ये
देखिए, आप दोनों पार्टी के
लग जाते हैं।
मिस्टर इंडिया है।
सम्मानित प्रवक्ता अपनी अपनी बात को रखें।
आप बैठ के चुपचाप गालियां दीजिए साइड में, चलिए जो आप अच्छा काम करते हैं साइड में चुपचाप बैठिए और गालियां दीजिए, चुप कीजिए, चलिए।
अमीर जी, जब अमीर जी जब आप तमीज से डिबेट नहीं करवाते, कष्ट होता है, बदतमीजी करती है, इनको जवाब दिया जाएगा।
अरे सर आप तमीज का पाठ ना पढ़ाएं, एक नंबर के दोगले व्यक्ति हैं आप, आज कहीं कल कहीं, ये तमीज रहने दीजिए।
ये मिस्टर इंडिया है, ये मूछों वाली प्रवक्ता है, मिस्टर इंडिया। अब अमीर जी, अमीर जी चले गए, अमीर जी वापस आइए, इनको चुप कराइए।
अमीर जी प्लीज अपना सवाल पूछिए और इनको शांत कराइए।
हाँ अमीर जी चुप
अच्छा, मेरा निवेदन स्वीकार करिए आप दोनों।
अरे
कराइए इनको,
अच्छा, Gaurav
बाबा, are you
mister India को
Bhatia, Gaurav
done?
चुप कराइए।
हाँ, grow up
Bhatia, 40 seconds you make your
दाढ़ी मूछों
Gaurav,
point, then then
वाली प्रवक्ता है
grow up.
Priyanka you respond,
हाँ,
ये,
ठीक है?
दाढ़ी मूछों वाली प्रवक्ता को चुप
grow up Gaurav, now
नहीं, ये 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 नहीं, गौरव
कराइए।
please tell me what your question was Amish ji.
Gaurav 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 नहीं, Gaurav Gaurav ये ये शब्द नहीं ना।
Grow up Gaurav, behave yourself, sit down
Priyanka ji आप वो शब्द
उन्होंने जब कहा था तब
now, quiet.
बोलिए ना। Gaurav Gaurav, Priyanka ji hold on.
आप कहा थे
Gaurav Gaurav क्यों इस तरह की शब्द बोला? आप भी एक पा, पार्टी के बड़े नेता हैं, प्रवक्ता हैं, सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट है, वो भी एडवोकेट है।
नहीं, अभी जब वो बोल रही थी वो नहीं सुनाई दिया आपको
मेक your point, ठीक है। मैं मैंने उनको भी
अरे
है?
रोका, मैंने
नहीं, उनकी पार्टी में वो
नहीं आपको तब नहीं सुनाई
उनको भी रोका, मैंने
प्रमोशन कैसे होता है?
दिया था, तो क्यों
मैं मैंने उनको भी रोका। गौरव
बदतमीजी कीजिए,
बोला,
गौरव गौरव,
प्रमोशन पाइए।
किसने शुरुआत करी?
प्रियंका जी, गौरव,
उनकी पार्टी में
सरकार की बात है।
देखिए प्रियंका
बदतमीजी
अरे छोड़िए
जी,
क्राइटेरिया है।
अमीर जी, चलिए।
में मुझे लग रहा है इनसे
अच्छा एक सेकंड प्रियंका जी,
उनको बदतमीजी करने दीजिए, बड़ा पद
पूछिए कबाड़ी की दुकान में
आप मेरा
मिलेगा उनको उनकी
क्यों जा रहे हैं आजकल?
निवेदन स्वीकार करिए।
पार्टी में।
अभी तक तहसीन पूनावाला जी एक भी बारी नहीं बोले, रोहित अग्रवाल जी एक भी बारी नहीं बोले, तो मेरा निवेदन है Gaurav Bhatia respond to Priyanka and then Priyanka you respond to Gaurav.
मैं उत्तर देना चाहता हूं।
Okay, 40 seconds Gaurav Bhatia ji.
धन्यवाद। सबसे पहले तो ये बता दूं, देखिए पापी आपकी प्रवक्ता झूठ कैसे बोलती है। इन्होंने कहा एफडीआई कम हो गया है। मैं आपको बता दूं रिकॉर्ड एफडीआई आया है पिछले 10 साल में। और कुछ साल के आंकड़े मैं बता दूं, 2011 में आ रहा था 34 बिलियन यूएस डॉलर्स, 2012 में 46 बिलियन यूएस डॉलर्स, 2022 में आया 84 billion US dollars, 84 billion US dollars. तो ये पहला झूठ आपने बोला, झूठ मत बोलिए। जब आंकड़े सारे सामने आते हैं दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है। दूसरा, इन्होंने कहा मैन्युफैक्चरिंग कम हुई, ठीक है, मैं पीएमआई बता रहा हूं, ये देखिए लेटेस्ट आर्टिकल है, इसमें लिखा है कि जनवरी में 56.5 है, 50 के ऊपर होती है, मतलब अमीश जी इकोनॉमी बढ़ रही है, एक्सपेंशन हो रहा है। यूएस की 50 के नीचे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, 4 महीने में सबसे ज्यादा है ये। ये दूसरा झूठ। तीसरी बात, आज तो लगा है झटका, अरविंद kejriwal को लग रहे हैं झटके क्योंकि वो भ्रष्टाचारी हैं हटके, और जनता को वो खटके।
जी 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 प्रियंका, प्रियंका अब आपकी टर्न है। You made your point Gaurav Bhatia.
और ये मैं इसलिए कहता हूं, पांच सामान आए, एक minute,
Priyanka, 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 Priyanka,
देखिए देखिए
एक मिनट, मैं एक मिनट, मैं बात पूरी कर लूं please,
Priyanka, Priyanka Kakkar, Gaurav,
इनके सारे
मैं बात
Gaurav, Gaurav, you made your point.
आंकड़े व्हाट्सएप
पूरी कर लूं, मैं
Gaurav, you made your point.
से निकले हुए, इनके
बात पूरी कर लूं।
Priyanka Kakkar, hear my question.
आंकड़े WhatsApp, इनके आंकड़े, इनके आंकड़े, इनके, no, let me answer to him first, let me respond to him first.
Priyanka ji, hear my question. मैं, मैं, मैं आज कोर्ट को कोट कर रहा हूं। 17 फरवरी को Arvind kejriwal को court में,
Amish ji, you gave him time,
I am giving you also time Priyanka.
let me respond to him.
मैंने जितना Time, प्रियंका, प्रियंका जी जितना टाइम उनको दिया उतना ही टाइम आपको दे रहा हूं।
इनके सारे, इनके सारे आंकड़े व्हाट्सएप से है।
सवाल, मेरा सवाल सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए, मेरा हम्बल सबमिशन है। Hear my question. आप बार बार बोलते थे ये जो ईडी का सम्मन है ये इलीगल है। कोर्ट ने माना कि ईडी के पास अरविंद kejriwal को पूछताछ के लिए समन भेजने का पर्याप्त तथ्य मौजूद है। ऐसे में कोर्ट ईडी की शिकायत पर kejriwal को कोर्ट में हाजिर होने का आदेश दे रही है। It means court को तथ्य दिखे। इसका मतलब बीते एक महीने से या दो महीने से जो आप बातें कर रहे थे उसमें फैक्चुअली त्रुटि थी। That's my point. Answer this question Priyanka ji.
नहीं नहीं नहीं, आपकी no no this is wrong. आप, आप कोर्ट जाएंगे तो कोर्ट आपका केस उठा के बाहर थोड़ी फेंक देगा। आप कोर्ट तो फिर देखेगा ना, कोर्ट के सामने हम जवाब देंगे, पहली चीज। दूसरी, जो गौरव भाटिया ने आंकड़े दिए वो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से दिए, और इसका सीधा प्रमाण यह है कि आज रुपया डॉलर के मुकाबले
अरे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से तो निकले हैं Arvind
Gaurav शांत,
83 पर है, Lowest ever.
kejriwal.
आप चुप रहिए यार, इनको तमीज सिखाइए थोड़ी, इनको बोलिए कि इनकी ईडी क्या काम कर रही है फार्मर्स के पीछे जो भाज, अरे अरे प्लीज यार,
मैं आपका यार नहीं हूं, अरविंद kejriwal यार होंगे। अरविंद kejriwal
गौरव, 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 उनको 30 second दे दीजिए ना uninterrupted.
nobody, you know what I mean Gaurav, behave yourself and grow up, grow up Gaurav.
Okay Priyanka, make your point. Priyanka ji, make your point.
Grow up please. ना इनकी ईडी कैसी कार्रवाई कर रही है कि ईडी फार्मर्स के ऊपर केस कर देती है, जिन फार्मर्स का जिन फार्मर्स का डिस्प्यूट चल रहा होता है भाजपा के नेता से, जो भाजपा का नेता उनकी जमीन हड़पना चाहता है, जब वो फार्मर बेचारे कोर्ट जाते हैं तो भाजपा उनके ऊपर ईडी का केस थोप देती है। ये पता है सबको। आईआरएस बी बाला मुरुगन आईआरएस अफसर है ये, जिनको सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि उन्होंने हमारी हमारी प्रेसिडेंट को लिखा कि भाजपा ने ईडी का मिसयूज करके उसको अपना पॉलिटिकल आर्म बना दिया है। ये भाजपा ने इतनी अनैतिक पार्टी है कि अनिल मसीह जैसे लोग, जो आपने देखा चंडीगढ़ मेयर चुनाव में क्या हुआ, उनको इलेक्शन कमिश्नर बनाएंगे। ये ऐसी पार्टी है, ये पार्टी हर चीज का स्तर इसने लो कर दिया।
ठीक है, लेकिन लेकिन अभी भी जी जी ओके, गौरव गौरव भाटिया रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं। Gaurav Bhatia, you have your 40 second respond.
बंद कर दीजिए ऐसी डिबेट।
Gaurav Bhatia,
सबसे पहले तो मैं आपत्ति दर्ज करता हूं कि कोई प्रवक्ता दूसरे प्रवक्ता को नेशनल टेलीविजन पे यार बुलाए, ये मर्यादित भाषा नहीं होती है कि आप एक साथी पैनलिस्ट को यार
देखिए आपने हमारी
Priyanka शांत,
बुला रहे हैं। शांत कराइए इनको, शांत कराइए।
you make your point Gaurav, 40 second.
हाँ, धन्यवाद। देखिए, सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी कौन है? अरविंद kejriwal. कट्टर बेईमान कौन है? अरविंद kejriwal. मैं कोर्ट का ऑर्डर लेके बैठा हूं जो आज आया है। आपको मालूम है अमीर जी, एक लाइन पढ़ता हूं, पता चल जाएगा, दूध का दूध और शराब की शराब हो जाएगी। कितना बड़ा पापी है अरविंद kejriwal, जनता का पैसा लूट रहा है। इसमें लिखा है, The proposed accused was legally bound to attend in person in pursuance of the same, but purportedly he failed to do so. इनको बाध्य थे, कानूनन आना चाहिए था जो पांच समन दिए, लेकिन ये नहीं आए। ये आज न्यायालय ने फैसला दिया है। क्या ये करारा तमाचा नहीं है अरविंद kejriwal के मुंह पे, जिसने संविधान की शपथ ली है?
जी।
अमीर जी, उसने कहा मैं संविधान की रक्षा करूंगा, और आज संविधान को वो तार तार कर रहा है। और आप बताइए, भगवंत मान ने क्या ये नहीं कहा कि पंजाब में अकेले वो चुनाव लड़ेंगे, congress नहीं लड़ेगी साथ में? ये हम कह रहे हैं क्या? क्या ये सत्य नहीं है? mamta बनर्जी ने कहा congress की हैसियत नहीं है चालीस सीटें जीत सके, और अगर हैसियत है तो बनारस जाके लड़के दिखाओ। और अरविंद kejriwal 2014 में बनारस गए थे, क्या हुआ था? पौने चार लाख वोट से हारे थे, हिम्मत नहीं पड़ी नरेंद्र मोदी जी के सामने खड़े हो।
बड़ी बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर आ रही है, शिरोमणि अकाली दल, शिरोमणि अकाली दल, बड़ी खबर आ रही है, nda में शामिल हो सकता है। सूत्रों के हवाले से यह बड़ी खबर है। चंद्रबाबू नायडू के बाद सुखबीर बादल भी nda के खेमे में आ सकते हैं। शिरोमणि अकाली दल का पहले भी अलायंस रहा है bjp के साथ और nda में शामिल हो सकते हैं। और जयंत चौधरी का भी आना आना लगभग तय है। मैं तारीख भी बता दूंगा आपको, अगले 10 मिनट बाद तारीख मेरे पास आ जाएगी जिस दिन जयंत चौधरी शामिल हो रहे हैं nda के साथ ऑफिशियली। मेरे साथ तहसीन पूनावाला है। तहसीन पूनावाला, ये हो क्या रहा है?
क्या आपको लगता है कि bjp, नमस्कार आपको और आपके पास मैं आ रहा हूं, ये हो क्या रहा है? bjp क्रिकेट के मैदान में जैसे कहते हैं कि अच्छी तरह से अपनी पारी खेलने की प्लानिंग कर रही है और खेल भी रही है, लेकिन विपक्ष की विकेट्स उखड़ती जा रही हैं। It is a bad planning and bad implementation of alliance. Tehseen Poonawalla, what's your take, आपका कहना क्या है?
अमित जी, इस, इन सभी बातों से मैं, मैं आपके न्यूज़ पर बिल्कुल एतबार करता हूँ और जो आप कहते हो वो हमेशा अक्सर सही होता है। तो अगर जयंत चौधरी जी जा रहे, nitish kumar जी इसके पहले चले गए, अकाली दल फिर से लौट रहा है, चंद्रबाबू नायडू जी जा रहे, तो ये जो 370 पार करने का जो हौसला था भाजपा का कि हम स्वयं 370 पार कर लेंगे, अगर ये पार कर सकते थे तो सारे अलायंस को क्यों साथ में ले रहे? इसका मतलब है कि 370 पार नहीं हो रहा है, इसका मतलब है 250 के इनको 250 भी पार नहीं हो रहा है, इसलिए जहां पर इनको कहीं अलायंस बन सकती है वो अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यही जयंत चौधरी था ना जिनको उत्तर प्रदेश की पुलिस ने मारा था, इस वक्त सभी भाजपा के समर्थकों ने क्या कहा था? आज वही जयंत चौधरी के साथ आप अलायंस कर रहे हो, और आप करें तो चाणक्य नीति, कोई और करे तो गांधीगिरी नहीं। और ऑफकोर्स लोग जाएंगे इनके साथ, लोग बिल्कुल जाएंगे क्योंकि भाजपा डेस्परेट है तो लोग जाएंगे इनके साथ। लेकिन एक्चुअल बात क्या है? एक्चुअल बात यह है कि india alliance आज एक टफ फाइट दे रहा है। ठीक है, कुछ पार्टनर्स जा रहे हैं, nda में शामिल हो रहे हैं। ये nda की लास्ट मीटिंग कब हुई, कौन सी मीटिंग हुई, nda का एजेंडा क्या है? माननीय प्रधानमंत्री ने लास्ट सेशन में कहा था मैं अकेला सब पर भारी। अगर वे अकेले सब पर भारी तो अलायंस की जरूरत क्यों है? क्यों दूसरों का अलायंस तोड़ रहे हैं? जिस nitish kumar जी का डीएनए टेस्ट कर रहे थे, डीएनए, डीएनए टेस्टिंग हो रहा था, जिस nitish kumar जी को भाजपा के सारे प्रवक्ता आप ही के शो में कहते थे कि वहां पर जंगल राज चल रहा है, आज जो मुख्यमंत्री जिसके कारण जंगल राज चल रहा है वो आज भाजपा के मुख्यमंत्री भी है। तो इसका तो कोई मतलब है नहीं।
जी जी,
आपको सिर्फ मैथमेटिक गणित की पड़ी है, आपको, आपको पॉलिटिक्स और डेवलपमेंट के कोई बात ही नहीं करना। और प्रियंका के आंकड़े बिल्कुल सही है, देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी पिछले 45 वर्षों में आज भारत में है।
लेकिन आप, आप कह रहे हैं कि आपके पास आंकड़े हैं, लेकिन जनता आपके आंकड़ों को कबूल नहीं कर रही।
आज आपका लेबर फोर्स मैन्युफैक्चरिंग में नहीं, एग्रीकल्चर में जा रहा है।
प्रॉब्लम तो यह है कि अभी तीनों हिंदी पट्टी के राज्यों में चुनाव हुए, congress के दो राज्य चले गए, ये तो देखा ना हमने।
यह परसेप्शन है। नहीं सर,
ओके, मैं रोहित अग्रवाल, मैं रोहित अग्रवाल के पास चलता हूं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं इसका जवाब दे दूं।
एंड अब, अब वो nda के साथ है या मैं एक, एक सेकेंड मैं आऊंगा आपके पास। मैं रोहित अग्रवाल के पास चलता हूं। अब रोहित जी, मतलब मैं एक सवाल पूछने से पहले मैं ये जानना चाहता हूं, एक सवाल का जवाब दीजिए। आप nda के साथ हैं, आप इंडिया के साथ हैं, यानी मतलब उस गठबंधन में है, इस गठबंधन में है, या आने वाले हैं?
ये पता है क्या amish devgan जी?
जी।
अमीश जी इसको पहचानते हैं क्या? टीवी पे दिख रहा है? मैं आपके कैमरामैन से कहूंगा दिखा दें क्या है ये।
जी, गीता सार है।
ठीक है, इसको बोलते हैं गी, हाँ गीता सार। क्यों व्यर्थ की चिंता करते हो, किससे व्यर्थ डरते हो, कौन तुम्हें मार सकता है? आत्मा ना पैदा होती है ना मरती है। जो हुआ वो अच्छा हुआ, जो हो रहा है वो अच्छा होगा, जो होगा वह भी अच्छा होगा।
जी।
तुम भूत का पश्चाताप ना करो, भविष्य की चिंता ना करो, वर्तमान चल रहा है। तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो? तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया? तुमने क्या पैदा किया था जो नाश हो गया? ना तुम कुछ लेके आए, जो लिया यहीं से लिया, जो दिया यहीं पे दिया, जो लिया इसी भगवान से लिया, जो दिया इसी को दिया, है ना, है ना?
अरे अनुराग जी परेशान हो गए गीता सार सुन के। अनुराग जी की शक्ल देखिए आप।
नहीं नहीं, तो फिर मतलब अब मैं क्या करूं, मतलब मैं और क्या करूं, मैं बताइए मुझे। नहीं नहीं अमीश जी, और मैं क्या कर सकता हूं? देखिए थोड़ा सा और सुन लीजिए, थोड़ा सा अच्छा लगेगा।
नहीं, मैं बिल्कुल गीता सार सुनना किसी को बुरा नहीं लगता, लेकिन ये सुना किसके लिए रहे हैं?
खाली हाथ आए और खाली हाथ चले, जो आज तुम्हारा है कल और किसी का था, परसों किसी और का होगा।
bjp को,
तुम इसे अपना समझकर मान,
bjp को
मतलब कल तक आप अखिलेश जी के थे, आज आप मोदी जी के हो गए।
मग्न हो रहे हो, बस यही प्रसन्नता तुम्हारे दुखों का कारण है।
देखिए
नहीं, किसने कहा, किसने कहा?
कल किसी और का था, कल किसी और का होगा।
मैंने तो आपको गीता सार सुनाया है, मैंने तो आपको गीता सार
कल नहीं, मैं मैं पूछ रहा हूं आपसे, कल तक आप
ये
सुनाया है,
अखिलेश जी
भारतीय जनता
पर
के थे, आज मोदी जी के हो
पार्टी को सुनाया
आपने मुझे ना जाने
गए,
जा रहा है।
क्या क्या सुनाया है। नहीं नहीं, मुझे, मुझे, मुझे नहीं नहीं, मैंने, मैंने, ये, ये बात आपको किसने बताई?
नहीं अमीश जी, बड़ी गहरी बात कह दी उन्होंने।
मैं जानना चाहता हूं, ये बात आपने किससे, किसने बताई आपको? नहीं, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। मतलब अमीश जी की, मतलब ये अभी तक चल क्या रहा था चैनल पे, मैं तो मतलब मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि हो क्या रहा था ये अभी तक। आप मेरे पास आखिरी में आए, मुझे समझ में ही नहीं आया कि क्या हो रहा था।
तो आप क्या कहना चाह रहे हैं? नहीं नहीं, हो सकता है आपको समझ में ना आया हो, बारह तारीख को समझ में आ जाएगा।
नहीं नहीं, मैं तो अभी थोड़ा सा और बचा है, थोड़ा थोड़ा पेशेंस रखिए, थोड़ा सा और है।
नहीं नहीं, एक सेकेंड, पेशेंस तो, पेशेंस तो देखिए, देखिए हम जी
नहीं नहीं, बारह तारीख को चौधरी अजीत सिंह जी का जन्म दिवस है। नहीं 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 नहीं, एक मिनट अमीश जी, एक मिनट। बारह तारीख को चौधरी अजीत सिंह जी का जन्म दिवस है। बारह तारीख को चौधरी अजीत सिंह जी जो हमारे, हमारे पूज्य अध्यक्ष रहे हैं, उनका जन्म दिवस है।
तभी होगी घोषणा, बारह तारीख को, बारह तारीख को ही घोषणा होगी, बारह तारीख को ही घोषणा होगी।
अच्छा, किसने बताया अमीश जी, किसने बताया ये?
अमीश जी, अमीश जी मैं बोल लूं,
कहां से, कहां से जानकारी मिली है? मैं, मैं भी, मुझे भी बताइए, मुझे भी बताइए।
अच्छा नहीं होगी। अच्छा ये बताइए आज,
अमीश जी मैं बोलूं,
अच्छा, थोड़ा सा और है, थोड़ा सा और बताता हूँ।
अच्छा चलिए आप, चलिए आप, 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 आप डाउट को क्लियर करिए।
नहीं नहीं, थोड़ा सा। अब गीता सार, गीता सार, नहीं नहीं, तो मुझे, मुझे बोलने तो देंगे तभी तो मैं क्लियर करूंगा आपके डाउट को।
खबर चल रही है और एक चैनल पे तो चल नहीं रही, इस तमाम चैनल्स पे खबर चल रही है, बीते 24 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं। आप, आप डिनाई करिए, बोलिए ऐसा नहीं है, हम अखिलेश जी के साथ हैं, थे और रहेंगे।
हाँ,
आप गीता सार दिखा रहे हैं, क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाएंगे, कौन था, कौन होगा, तो बताइए ना आप।
नहीं नहीं, हाँ, नहीं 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 नहीं, मुझे आप, नहीं नहीं, मुझे आप, मुझे मुझे नहीं नहीं, मुझे आप कंप्लीट करने दोगे तभी तो मैं बता पाऊंगा, कंप्लीट ही नहीं करने दोगे तो मैं कैसे बताऊंगा?
बोलिए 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 बोलिए।
आप मुझे बताओ। देखिए थोड़ा सा और बचा है। परिवर्तन संसार का नियम है, जिसे तुम मृत्यु समझते हो वही तो जीवन है। एक क्षण में तुम करोड़ों के स्वामी बन जाते हो, दूसरे क्षण में तुम दरिद्र हो जाते हो।
परिवर्तन संसार का नियम है,
मेरा तेरा छोटा बड़ा अपना पराया मन से मिटा दो, फिर सब तुम्हारा है, तुम सबके हो।
समझ गए सर, हम समझ गए, हम पूरा समझ गए।
ना यह शरीर तुम्हारा है, ना तुम शरीर के हो।
परिवर्तन संसार का नियम है, परिवर्तन संसार का नियम है, सब तुम्हारा है, हम समझ गए, पूरी कहानी को हम समझ रहे हैं सर।
यह अग्नि जल वायु पृथ्वी आकाश से बना है और इसी में मिल जाएगा, परंतु आत्मा स्थिर है। फिर भी तुम क्या हो?
नहीं अभी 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 बिल्कुल, अब आपकी
तुम अप, अपने आप को भगवान को अर्पित करो, यही सबसे उत्तम सहारा है। जो इसके सहारे को जानता है वह भव्य चिंता शोक से सर्वदा
अनुराग जी क्या कहना चाहेंगे? नहीं, तहसीन कुछ कहना चाहेंगे? तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला ऑल
देखिए मैं बोल
मुक्त है।
अनुराग भाई मैं आपके पास
लूं, मैं बोल रहा हूं,
नहीं नहीं, सवाल मुझसे पूछा है,
आऊंगा, आपको मौका दूंगा। मैं
मैं अपनी बात कह लूं,
जवाब मैं दे रहा हूं।
जान रहा हूं आप पर क्या बीत रही है, आप पर क्या बीत रही।
अब इस, इसका इसका तात्पर्य आप किसी और से पूछ रहे हैं, ऐसा कैसे संभव है?
जी जी जी,
मैं बोल लूं।
ये तो वही हो गया कि जिस तरीके से आप कुछ भी टीवी पे
आपने अब बोला, अब आपने गीता सारी साढ़े तीन मिनट का सुना दिया तो अब मैं क्या करूं? अब तहसीन पूनावाला जी, तहसीन पूनावाला जी, ये जो संसार में परिवर्तन का नियम है, परिवर्तन संसार का नियम है जो बात कही, और बहुत कुछ और भी बोला, बहुत कुछ बोला।
नहीं नहीं, हाँ जी जी, नहीं नहीं, मैं आपने फिर अब मैं सुनाऊंगा गीता सार, आप खाली परिवर्तन पे आ जाओगे।
एक सेकेंड, अब रोहित जी शांत हो जाइए। रोहित रोहित जी, अब you made your point. आप, आपने जिस सव, इस सवाल को जितनी खूबसूरती से जवाब दे सकते थे आपने देने का प्रयास किया, मैं आपकी तारीफ करता हूं इस बात के ऊपर। लेकिन तहसीन पूनावाला, अब बताइए क्या करिएगा?
नहीं, अगर परिवर्तन ही संसार का नियम है जो मैं मानता हूँ, और अगर यही परिवर्तन अगर आरजेडी में आ रहा है तो, और अगर वे भूल गए, अगर जयंत जी भूल गए किस तरह से उत्तर प्रदेश की पुलिस ने उनको किस तरह से उन, उन पर हमला किया था, ये भूल गए
RLD
गलत गलत बात है, गलत बात है, नहीं नहीं, गलत बात है।
किस तरह से उनको किन शब्दों का प्रयोग किया था। जब मैं अपनी बात रख दूं सर, मैंने आपके बीच में एक बार भी नहीं बोला, मैं किसी के बीच में नहीं बोलता हूं सर,
तहसीन तहसीन पूनावाला जी, कम से कम आप इस शब्दों का प्रयोग ना करिए। नहीं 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 ना,
वो अब वो किसी के
सर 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 मैं किसी
नहीं नहीं, आपको समझना
बीच में नहीं बोले।
सर मैं किसी के बीच में नहीं बोलता हूं।
पड़ेगा, नहीं आपको समझना पड़ेगा।
प्लीज अगर आप सर मुझे अपनी बात रखने का मौका दीजिए, आप उसके बाद बोलिए ना सर, प्लीज रोहित भाई,
पूरे गीता सार में तहसीन भाई आप मेरी बात दस सेकंड सुन लीजिए,
अरे
रोहित भाई प्लीज।
दस सेकंड सुन लीजिए, दस सेकंड सुन लीजिए। मैंने
रोहित जी आपको
नहीं नहीं, आप आज
पूरा गीता सार
सुना उन्होंने, साढ़े चार
साढ़े तीन मिनट से हम आप ही क्यों
सुनाया, उसमें से आपने
मिनट सुना, साढ़े तीन
सुन रहे थे?
सिर्फ दो शब्द पकड़े।
मिनट सुना आपको, आपको साढ़े तीन मिनट सुना रोहित जी।
नहीं, आप विपक्ष के नेता हैं, आप आप विपक्ष के आप विपक्ष के नेता हैं, आपको कम से कम सूत्रों की खबरों के ऊपर जवाब नहीं देना चाहिए।
रो, रोहित भाई सुनिए ना, मैं कोई नेता नहीं, मैं बस एक साधारण सा इंसान हूं, मैं एक बहुत साधारण इंसान हूं।
तो इसलिए मैं आपको हाँ हम्म
सुनिए ना सर, मैं बहुत साधारण इंसान हूं, मैं कोई नेता नहीं हूं, लेकिन जयंत जी मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे और जब उनको मारा था उत्तर प्रदेश की पुलिस ने, सबसे पहला ट्वीट मैंने किया था। मैं जाकर उनको मिला भी था उनके घर में दिल्ली में, आप पूछिए उनसे, ये बात मैं ऑन कैमरा कह रहा हूँ, आप ये बात उनसे पूछिएगा, मैं जाकर मिला था। अब वे भूल गए जो वहाँ के उत्तर प्रदेश के किसान हैं उनको मीनाक्षी लेखी जी ने क्या कहा था, अमित जी ने कवर किया था, उन शब्दों का मैं प्रयोग नहीं कर सकता।
पूरा देश सपोर्ट में आया था।
तो अगर आज उन सबको आप छोड़ रहे हो, जब जब चौधरी जी का जो जो स्मारक बनना था, किस तरह से वर्तमान सरकार ने उसको जो मंजूरी थी वो मंजूरी दोबारा से ले ली।
जी। इस समय की बहुत बड़ी खबर है, मैंने आपको बताया था तारीख हमारे पास आ जाएगी, बड़ा ऐलान कर सकती है आरएलडी और 12 फरवरी को ऐलान हो सकता है। 12 फरवरी को ऐलान कर सकती है आरएलडी nda ज्वाइन करने का, bjp के साथ गठबंधन का, nda में शामिल हो सकती है आरएलडी। जिस तरह से लगातार खबरें आ रही हैं, 12 फरवरी को अजीत सिंह, चौधरी अजीत सिंह, जो स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह की जयंती भी है, ये अब बड़ी खबर है। बड़ा ऐलान रालोद यानी राष्ट्रीय लोकदल कर सकता है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए कई मेहमान हैं। गौरव भाटिया है मेरे साथ, अनुराग भदौरिया है मेरे साथ, तहसीन पूनावाला है, रोहित अग्रवाल है। आप सबका एक बार फिर अभिनंदन है। गौरव गौरव भाटिया, क्या आपको लगता है, मैं आऊंगा अनुराग आपके पास। गौरव भाटिया, क्या आपको लगता है कि आप मजबूर हैं अलायंस में सबको शामिल करने के लिए, जैसा तहसीन पूनावाला ने बोला? आपकी विकेट कमजोर है,
देखिए, ऐसा है, हम लोग मजबूर नहीं मजबूत हैं, और दूसरी तरफ जो घमंडिया है वो मजबूर है।
क्यों?
वो हाथ में भीख का कटोरा लेके भीख मांग रहा है। आप बताइए उसका मुख्य केंद्र क्या है? congress पार्टी है ना। congress पार्टी का हाल आप मुझे बताइए। बिहार में हमने देखा किस तरह से नीतीश जी हमारे साथ आ गए।
यूपी में सपा है, बंगाल में दीदी है।
इसी के साथ आप देख रहे हैं, हाँ, अब दीदी ने दीदी ने कहा कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। पंजाब में भगवंत मान ने कहा, लेकिन हाँ, गीता का सार दिया जा रहा था, कुछ बातें बड़ी अच्छी बोल गए और मैं उसको यहां कनेक्ट करना चाहूंगा जिससे सारे दर्शक देख सकें। सबसे पहले कहा गया कर्तव्य कर, फल की चिंता मत कर। बिल्कुल नरेंद्र मोदी जी पे लागू होता है, कर्मठता है, कर्तव्य किया, जो पालन करना था वो किया, लेकिन फल की चिंता नहीं। उसके बाद इन्होंने कहा जो आज आपका है कल किसी और का होगा। अमीश जी, ये कहीं इशारा अपनी तरफ तो नहीं था, मुझे नहीं पता, लेकिन हो सकता है जो इनका है वो किसी और का होगा।
आप भी कुछ नहीं बोलना चाहते, रोहित अग्रवाल भी कुछ नहीं बोलना चाहते, सब 12 तारीख को ही बोलेंगे।
तीसरा कहा गया तुम क्या, सुनिए बात पूरी,
रोहित जी भी कुछ नहीं बोलना चाहते, आप भी कुछ नहीं बोलना चाहते, ना वो आपकी बुराई कर
मैं मैं दो बातें और कहूंगा। गीता का सार, गीता का सार बता रहा हूं,
नहीं,
रहे हैं
सुनिए तो,
मुझे तो समझ में ही नहीं
ना आज आप उनकी
सुनिए अमित जी,
आ रहा है चल क्या रहा है।
बुराई कर रहे हैं।
हाँ, उसके उसके बाद एक और टिप्पणी आई जो गीता का सार है, उसमें कहा गया है तुम,
नहीं नहीं, मुझे तो नहीं नहीं, बुराई का तो कोई मतलब ही नहीं बात ही नहीं। पहले तो समझ में तो आए चल क्या रहा है, ये हो क्या रहा है। अरे गजब गजब, आप आप सूत्र लगा के ब्रेकिंग दे रहे हो तो मुझे समझ में तो आए कि बात क्या हो रही है।
एक मिनट, एक मिनट, मैं बात पूरी कर लूं, मैं मैं
सब समझ में आ रहा है
भाई
बात पूरी कर लूं अमीश
आपको
मैं बोलूं तो
जी,
रोहित अग्रवाल जी, सब समझ में आ रहा है, तभी तो गीता का सुना, गीता का सार, वो गीता का सार आप अनुराग जी को सुना रहे थे, सब पता है।
तब जब मुझे सवाल आपका समझ में आए। नहीं नहीं, मुझे सवाल जब समझ में आएगा तभी तो मैं बोलूंगा।
मैं मैं कर लूं अपनी बात, गीता का
इसीलिए मैंने इसीलिए मैंने
ए रोहित रोहित भाई, रोहित रोहित जी
सार पूरा नहीं हुआ।
आपके लिए गीता का सार दिया ताकि शांति आए।
रोहित जी रोहित जी, इत्मीनान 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 इत्मीनान।
देखिए शांति जरूरी है।
भगवत गीता उधर पढ़िए
बिल्कुल शांति, आप काफी शांति का काम कर रहे हैं, लेकिन दी Gaurav Gaurav
मैं मैं अपनी बात पूरी कर लूं
नहीं नहीं,
Gaurav
नीचे लेफ्ट।
समझना ये पड़ेगा, समझना ये पड़ेगा भाई, सूत्र लगा के इतनी बड़ी बात।
Gaurav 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 make your point, 20 seconds Gaurav make your point. Rohit ji शांत, audio down, Gaurav Gaurav 20 seconds.
हाँ, उसके उसके बाद उन्होंने कहा तुम क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाओगे, सब नष्ट हो जाएगा। ऐसा लग रहा था जैसे congress के RAHUL GANDHI की और सपा के akhilesh yadav की बात कर रहे हों। मुलायम सिंह जी की विरासत को तो नष्ट कर ही दिया, पार्टी को भी जल्दी नष्ट कर देंगे। और उसके बाद अंत में इन्होंने कहा एक क्षण में तुम करोड़ों के मालिक हो और एक क्षण में तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। एकदम से अरविंद kejriwal का चेहरा आया पापी आपका, कि वो कहते थे मैं बंगला नहीं लूंगा, गाड़ी नहीं लूंगा, मम्मी की कसम खाता हूं, बीवी की कसम खाता हूं। शीश महल घोटाला कर दिया, शराब घोटाला कर दिया, क्लासरूम को टॉयलेट घोटाला कर दिया।
जवाब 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 अनुराग अनुराग भदौरिया अनुराग भदौरिया ठीक ठीक है Gaurav Gaurav you make made your point. Anurag Anurag ji Anurag ji की टर्न है।
देखिए, देखिए अमीश जी, अमीश जी, भारतीय जनता पार्टी को इस बात का एहसास हो गया है कि इस बार 2024 में,
अनुराग अनुराग भदौरिया, ये गीता का सार कहीं सार आपके लिए तो नहीं है, ये चला चली की बेला तो नहीं है।
सुनिए, मैं कह रहा, मैं कह रहा हूं भारतीय जनता पार्टी को इस बात का एहसास हो गया है कि 2024 में राजनीतिक जो पिच है वो स्पिन पकड़ ली है, उसमें गुगली बहुत तेज आने लगी है। अब गुगली के डर के मारे चूंकि बोल्ड होना तय है भारतीय जनता पार्टी को, इसलिए भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है कि कैसे हम जोड़ तोड़ करें, कैसे हम बच जाएं आउट होने से, लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि जयंत चौधरी जी जानते हैं कि किसानों के साथ जो अन्याय भारतीय जनता पार्टी ने किया है, जो कील कांटे उनके रास्ते में बिछाए थे, उनको खालिस्तानी पाकिस्तानी बोला था, और जयंत चौधरी जी को लाठियों से ही यूपी की पुलिस ने किस तरह से पीटा था और पीटने की कोशिश की थी, वो सबने देखा था। इसलिए किसानों के हित के लिए, किसानों के सम्मान के लिए कभी नहीं जाएंगे, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, क्योंकि किसान का सम्मान सबसे बड़ा सम्मान होता है
मैं उत्तर
तो जयंत जी से बात हुई, Anurag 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 one two one, Anurag one two one, Anurag one two one, Anurag.
आरएलडी के लिए, और RLD इस बात को जानती है अच्छी तरह से कि किसान का अपमान अगर किसी ने किया है तो भारतीय
तो जयंत
मैं कुछ कहूं,
जनता पार्टी ने किया है।
चौधरी की, जयंत चौधरी जी की आपकी पार्टी से बात हुई क्या?
जी
उन्होंने कुछ मैसेज दिया? आपको बोलना चाहिए कि उनको क्लैरिफाई करना चाहिए। 24 घंटे से खबर चल रही है, एक ट्वीट कर दे, बाइट भी देने की जरूरत नहीं है, वो ट्वीट कर दे कि ऐसा कुछ नहीं है, जो
देखिए, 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 मैं आपको बता
उन्होंने
मीडिया में खबरें चल रही
दूं,
अपने दो कार्यक्रम रद्द कर दिए हैं।
है गलत है।
देखिए, देखिए, आप समझ जाओ, जब भारतीय जनता पार्टी, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए ना, जवाब दे रहा हूं।
उन्होंने तो रैली तक रद्द कर दी है, 12 तारीख को ऐलान हो रहा है, खबर हमारी है ये। अनुराग जी,
देखिए, जब ये पता चल जाए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता कबाड़ी की दुकान में जाने लगे हैं, वहां कुछ खोजने लगे, तो समझो 2024 में किस लायक बचे हैं वो, उनको एहसास हो गया 3-4 महीने बाद कबाड़ी की दुकान में ही जाना है उनको, वही सब काम वाम करना है, तभी तो कबाड़ी की दुकान खोज रहे हैं।
मतलब जयंत चौधरी की, जयंत चौधरी की आरएलडी को आप कबाड़ी की दुकान कह रहे हैं। गौरव भाटिया, आपका रिएक्शन जरूरी है।
इससे आपको अमित जी एहसास नहीं हुआ?
bjp जब कबाड़ी की दुकान में जाने लगे, ओके, अब देखिए, अब देखिए, अब आपको जयंत चौधरी एक ही दिन में कबाड़ी की दुकान लगने लग गए आरएलडी। जवाब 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 गौरव भाटिया।
मैं, मैं bjp के प्रवक्ता की बात कर रहा हूं,
देखिए, मैं इस
हाँ तो ओके ओके ओके,
bjp के
मैं इस वक्तव्य
समझ है।
प्रवक्ता कबाड़ी की दुकान
की
उन्होंने बोला, उन्होंने थोड़ा सभ्य भाषा में बोला, रोहित ने थोड़ी सभ्य भाषा में बोला कि परिवर्तन सर आ, आ, संसार का नियम है, आपने तो कबाड़ी की दुकान ही कह दिया।
में जाने की बात कर रहे थे अभी। अरे मैं bjp के प्रवक्ता की बात कर रहा हूं, कबाड़ी की दुकान में कुछ खोजने गए थे अभी पहले, जब पहली बार आए थे तो कबाड़ी की दुकान में जा रहे थे ना कुछ खोजने के लिए, तो मुझे लगा कि bjp अब हारने के बाद bjp के प्रवक्ता कबाड़ी की दुकान में कुछ खोजेंगे जाके।
अब सबको पता है किसको बोला किसको नहीं बोला। गौरव गौरव भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया 20 सेकंड then तहसीन पूनावाला। ठीक है
देखिए अमीर जी, मैं तो इस वक्तव्य की घोर निंदा करता हूं कि किसी भी पार्टी के लीडर को, क्योंकि वो आपके साथ नहीं रहना चाहता है, जैसी खबर आ रही है, आप कबाड़ी की दुकान बुलाएं। अब टूटी साइकिल को कबाड़ी की दुकान के बारे में तो पता हो गई, इसलिए इन्हें पता है। लेकिन एक बात बताऊंगा, बात हो रही थी गीता की ना, सत्य हमारी तरफ है, भगवान कृष्ण का आशीर्वाद हमारी तरफ है, अर्जुन जैसे धुरंधर हमारी तरफ है, और इसीलिए जीत होगी वो नरेंद्र मोदी जी और भाजपा की होगी।
जी जी। जी, तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला,
कमल खिलेगा। 370 सीटें हम कहते हैं, ये लोग तो 70 भी नहीं कह पाएंगे।
परिवर्तन ठीक है, तहसीन पूनावाला, परिवर्तन संसार का नियम है से कबाड़ी की दुकान तक। कुछ समझ रहे हैं आप या समझाऊं मैं?
देखिए, देखिए मैं अपने देखिए मैं अपने बड़े भाई गौरव जी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने जब गीता जी का पाठ सुना तो उनको congress, RAHUL GANDHI जी याद आए, उनको अखिलेश जी याद आए, उनको विपक्ष के नेता याद आए।
<laughs> भाजपा भी आई थी मेरे भाई।
मुझे भी भाजपा याद आती है जब मैं महाभारत पढ़ता हूँ, वहाँ पे कौरवों के बारे में पढ़ता हूँ, मुझे भी भाजपा याद आती है। तो कोई दिक्कत नहीं, यह आपके शो में ही सिद्ध हो गया कि पांडवों के साइड पर कौन है और कौरवों के साइड पर कौन है।
अच्छा,
और जो हशर, जो हशर दुर्योधन का होता है, यही घमंड था दुर्योधन का।
मैं उत्तर दूंगा,
जब भगवान श्री कृष्ण गए थे उनके साथ कि शांति दूत बनकर जब उनके सामने गए थे, ये, ये घमंड था दुर्योधन का कि मैं कोई समझौता नहीं करूंगा, मैं इतना ताकतवर हूं, मेरे पास इतनी ताकत है।
मैं उत्तर दे दूं, एक बहुत बढ़िया उत्तर है।
जो हशर दुर्योधन का हुआ था वही हशर भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक हशर होने वाला है।
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया जवाब, गौरव भाटिया जवाब देना चाह रहे हैं, अनुराग भी बोलना चाह रहे हैं।
आप इस चीज को नोट कीजिए।
गौरव भाटिया,
हाँ देखिए, तहसीन भाई का मुझे लगता है जो ईयर प्लग है वो खराब है। भाजपा के लिए मैंने कहा जो व्यक्ति कर्तव्य कर रहा है, फल की चिंता नहीं है, वो नरेंद्र मोदी जी है। लेकिन दुर्योधन की बात भी याद आ गई। आधुनिक युग में राजनीति में दुर्योधन कौन है? जिनकी माता गंधारी आंखों पे पट्टी बांध के बैठी है और चाहती है मेरा बेटा सत्ता का सुख भोग ले, ये पूरे भारत को पता है। और इसीलिए वो दुर्योधन ऐसा है, उसने पार्टी नष्ट कर दी, परिवार भी नष्ट कर दिया, जनता के खिलाफ खड़ा हो गया और जनता अब सबक सिखा रही है।
तहसीन, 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 तहसीन जवाब, तहसीन जवाब, तहसीन पूनावाला जवाब।
यही सत्य है, यही सत्य है।
मैं जवाब दे देता हूं। ये बात, ये बात, ये बात, ये बात गौरव जी ने बिल्कुल करेक्ट कही। दुर्योधन राजा था, वो राजगद्दी पर बैठा था, वो छोड़ना नहीं चाहता था। साम दाम दंड भेद सब चीज उसने अपनाया, सारे इलीगल तरीके अपनाए कि मेरी गद्दी नहीं जाना चाहिए, बस अपने पास पावर कॉन्सेंट्रेट हो, ये उसने किया।
धृतराष्ट्र राजा था, राजकुमार था दुर्योधन। महाभारत पढ़ो मेरे बेटे, महाभारत पढ़ो, दुर्योधन राजा नहीं था, राजकुमार था, धृतराष्ट्र राजा था, ये नहीं पता आपको।
बस दुर्योधन थे, उसको राजगद्दी चाहिए थी और राजगद्दी छोड़ने को तैयार नहीं था, 5 गांव भी देने को तैयार नहीं था वो।
अरे भाई अभी आपने राजा बुलाया उसे।
जब भगवान कृष्ण गए थे कि 5 ग्राम हमें दे दो, वो भी छोड़ने को तैयार नहीं था।
पढ़िए पढ़िए महाभारत पढ़िए।
उसको, उसको, उसको बस, उसको बस वही गद्दी चाहिए थी और गद्दी कभी छोड़ना नहीं चाहता था वो,
<laughs> ये चुनावी हिंदू है अभी जी, ये चुनावी हिंदू है। <laughs>
अच्छा, हेमंत सोरेन पर बड़ी खबर है, हेमंत सोरेन पर बहुत बड़ी खबर आ गई है।
गद्दी छोड़ना नहीं चाहता था वो।
ईडी ने किया है बड़ा पर्दाफाश। हेमंत सोरेन अपने करीबी अधिकारियों के साथ ट्रांसफर पोस्टिंग में भी रिश्वत लेते थे, इस तरह की खबर आ रही है। हेमंत के करीबी आ, करीबी अधिकारियों से मिली भगत थी इस पूरे मामले पे, जमीन पर कब्जे के लिए भी मदद ली गई थी। अनुराग भदौरिया, गीता का सार भी सुन लिया, अब हेमंत सोरेन की खबर भी सुन ली, क्या कहना चाहते हैं आप? तो हेमंत सोरेन के साथ आप कौन सा इंडिया बनाने चले हैं जो भ्रष्टाचार का आरोप है जिन पर इतना गंभीर,
देखिए ये तय है कि इस देखिए जनता, देखिए देश की जनता विपक्ष के साथ खड़ी है, india gathbandhan के साथ खड़ी है, जनता का गठबंधन इंडिया के साथ है।
कैसे खड़ी है? आपके अपने गठबंधन के नेता तो आपके साथ खड़े नहीं हो रहे। अनुराग भाई, mamta बनर्जी कह रही है congress की 40 सीटें नहीं आएंगी, nitish kumar छोड़ के जा चुके हैं, जयंत चौधरी जाने की तैयारी में हैं, हमारी हमारा सब कुछ है, हमारा सब कुछ है, कमाल की बात कर रहे हैं आप।
अरे खड़े हैं, चिंता मत कीजिए। जयंत चौधरी जी कहीं नहीं जाने वाले, किसान के सम्मान में हमेशा वो india gathbandhan के साथ खड़े होंगे। वो किसान के, किसान को जो, जो भारतीय जनता पार्टी किसान का अपमान करती रही है उनके साथ नहीं जाएंगे। मैं कह रहा हूं नहीं जाएंगे वो। मैं बोल रहा हूं फिर दोबारा से, जयंत जी किसान के सम्मान में जो पार्टी किसानों का अपमान करती रही हो आज तक, उनको खालिस्तानी पाकिस्तानी बोलती रही हो, उनको किस तरह से किसानों के बीच में उन्होंने रास्ते में कील कांटे बिछाए हो, किसानों के लिए काला कानून पास किया हो,
आप तो नीतीश जी के लिए भी कह रहे थे,
चलिए मैं उत्तर दे दूं, किसानों पे दे देता हूं,
वो किसानों के हित के लिए कभी नहीं, किसानों के, किसानों के हित की सोचते हैं, इसलिए वो कभी bjp के साथ नहीं जाएंगे। और जहां तक कि भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, इनको बड़ा याद आ रहा है, बड़ा खोजते हैं कबाड़ी की दुकान में क्या पड़ा है, ऐसे करके खोजते हैं क्या कबाड़ी की दुकान में है।
मैं उत्तर दे दूं किसानों पे।
अभी 2024 के बाद वहीं बैठना पड़ेगा, फिर खोजना क्या क्या है, कुर्सी है, टेबल है, क्या क्या पड़ा है कबाड़ी की दुकान में, यही खोजना और खोज खोज के लाना, फिर टीवी डिबेट में हम लोग को बताना देखो आज ये मिल गया, आज कबाड़ी की दुकान से देखो हम ये ले आए, आज ये उठा लाना कबाड़ी की दुकान से, कभी प्लेट उठा लाना, बोले आज हम प्लेट ले आए, ऐसे कुछ खोज खोज के लाना, टीवी डिबेट में बताना कबाड़ी की दुकान में क्या क्या मिलता है।
अरे मत बोलो ऐसे आरएलडी के लिए। चलिए मैं उत्तर दे दूं। बौखला गए हैं, थोड़ा मानसिक संतुलन बिगड़ गया बेचारे का। हाँ
आपने एक ही दिन में जयंत चौधरी के आरएलडी को कबाड़ी की दुकान बना दिया।
ठीक।
मतलब बड़ा आपका गठबंधन बड़ा अटूट था जी, इतना अटूट गठबंधन देखा नहीं मैंने।
आरएलडी को नहीं बोल रहा हूं, bjp के प्रवक्ता को बोल रहा हूं। bjp के प्रवक्ता कुछ खोजने गए थे कबाड़ी की दुकान में अभी थोड़ी देर पहले।
24 घंटे के अंदर
<laughs>
उन्होंने गीता सार सुना दिया,
अरे क्यों बात तोड़ रहे हो प्रभु? हाँ, हम bjp के प्रवक्ता की बात बोल रहे हैं, आप जयंत चौधरी जी से क्यों जोड़ रहे हो?
उन्होंने गीता सार सुना दिया, आपने कबाड़ी की दुकान में पहुंचा दिया।
मैं bjp के प्रवक्ता कबाड़ी की दुकान में गए थे कुछ अभी थोड़ी देर पहले, कुछ खोजने गए थे समाजवादी
ओके ओके, गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, तो गौरव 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 भाटिया, गौरव भाटिया, क्योंकि क्योंकि
देखिए
का, तो इसने बोला ये समाजवादी की चीजें खोजने
आपने आपने लगातार टिप्पणी करी, अब गौरव का जवाब जरूरी है।
अमीश जी,
गौरव भाटिया, शार्प 20 सेकंड, गौरव भाटिया 20 सेकंड।
गए थे, तो मैंने इनको बताया कि क्या क्या, अब इनका काम ही यही बचेगा कि कबाड़ी की दुकान में जाके खोजेंगे क्या क्या मिल रहा है
जिनकी
अच्छा, एक और खबर, हेमंत सोरेन के मामले में ईडी के पास व्हाट्सएप चैट तक मौजूद
हारने के बाद।
मैं
है करप्शन की, व्हाट्सएप चैट तक मौजूद है।
सोचिए, ये लोग अगर गठबंधन करके इंडिया गठबंधन बना रहे थे तो शासन कैसा चलता, ये सोचने की बात है। सोरेन की रिमांड कॉपी में ये सब कुछ पर्दाफाश हुआ है। और मैंने सवाल जब पूछा तो अनुराग भदौरिया भी इस विषय पर कुछ नहीं बोले। मैंने पूछा कि क्या क्या कहेंगे, ट्रांसफर पोस्टिंग में भ्रष्टाचार हो रहा था, व्हाट्सएप चैट मौजूद है इसकी,
अरे ये खुद भ्रष्टाचारी है।
देखिए देखिए सरकार उनकी है, सरकार के सरकार कहते हैं ना कि सरकार अभी भारतीय
व्हाट्सएप चैट तो इनकी है।
नहीं अमीर जी, मेरा समय था, मुझे मिल जाएगा क्या?
जनता पार्टी की है, जब तथ्य तो अभी कुछ है नहीं, जब तथ्य सामने आएगा तो
गौरव भाटिया जवाब, ये
ये गलत बात।
बात होगी।
सरकार आपकी है इसलिए सब कुछ आ रहा है।
भाई बात तो कोर्ट में होगी ना, कोर्ट के सामने तथ्य रखने होंगे, खाली हवा।
ओके, गौरव भाटिया का ऑडियो खोलिए। गौरव भाटिया, गौरव भाटिया पंद्रह सेकंड।
देखिए, किसी को विरासत में मिला था शोरूम, उसने बना दिया कबाड़ी की दुकान। उस व्यक्ति का नाम है akhilesh yadav. और कबाड़ी की दुकान के बारे में सपा के प्रवक्ता से ज्यादा कौन जाने जो कबाड़ी की दुकान में ढूंढता है अपने नेता को। लेकिन किसानों की बात करते हैं।
चलिए अब बहुत बहुत शुक्रिया, आप रुख करते हैं सत्य और तथ्य का। और अब वक्त है सत्य और तथ्य का। रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है कि संस्कृति हमारे जीवन में उसी तरह समाई है जैसे फूलों में खुशबू, और कहा जाता है कि जो अपनी संस्कृति से और अपनी जड़ों से दूर हो गया उस समाज का कभी विकास नहीं हो सकता। और प्रधानमंत्री मोदी ये बात अच्छी तरह समझते और जानते हैं। यही वजह है कि पिछले 10 सालों में सदियों पहले चोरी हुई या विदेश ले जाई गई भारतीय कलाकृतियां और मूर्तियों की वतन वापसी हो रही है। और ये संख्या छोटी मोटी नहीं है व्यूअर्स, खुद सरकार ने संसद में बताया है कि 2014 से अब तक विदेशों से करीब साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास कलाकृतियां और मूर्तियां वापस लाई गई हैं। ऐसा नहीं है कि विदेशों से मूर्तियां पहले भारत नहीं आई थी, लेकिन इनके वतन वापसी की रफ्तार इतनी धीमी थी कि congress के शासनकाल में, यूपीए के शासनकाल में 2004 से 2014 के बीच सिर्फ एक मूर्ति वापस लेके आ पाए थे, जबकि मोदी सरकार के दौरान अमेरिका से दो सौ बासठ, ब्रिटेन से 15, ऑस्ट्रेलिया से 35 कलाकृतियां और मूर्तियां वापस लाने में एक बड़ी सफलता मिली है। इन कलाकृतियों और मूर्तियों में ऑस्ट्रेलिया से आई नटराज और अर्धनारीश्वर की कलाकृतियां हैं। कनाडा से पैरट लेडी की मूर्ति, जर्मनी से महिषासुरमर्दिनी कलाकृति वापस लाई गई है। तो दूसरी तरफ भारत ने सिंगापुर से उमा परमेश्वरी की मूर्ति समेत स्कॉटलैंड से 7 कलाकृतियां वापस मंगवाई हैं। इनमें 14वीं सदी की इंडो फारसी तलवार और 11वीं सदी की नक्काशीदार पत्थर का दरवाजे और चौखट भी शामिल है, जो भारत के गौरवशाली और समृद्ध इतिहास को का जीता जागता उदाहरण है। और बड़ी बात यह है कि जी ट्वेंटी के दौरान कलाकृतियों और मूर्तियों पर अलग से सेशन भी रखा गया, जिसे रीएड्रेस रिटर्न ऑफ ट्रेजर्स कहा गया था। यानी धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहरों को लेकर मोदी सरकार का मिशन और विजन दोनों एकदम स्पष्ट है। जो देश में धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहर है उनको तो सजाया और संवारा ही गया है, पहले से ज्यादा भव्य और दिव्य ही बनाया जा रहा है, लेकिन जो विदेश में मूर्तियां थी, कलाकृतियां थी, उनको भी वापस लाया जा रहा है। यानी मोदी सरकार देश के फ्यूचर के लिए स्टार्टअप से लेकर 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी का रोड मैप बना रही है, तो दूसरी ओर भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने की भी रात दिन काम कर रही है। यह सत्य भी है और तथ्य भी है, क्योंकि कहते हैं ना कि जो इतिहास और संस्कृति से सीखता नहीं है उसकी नींव कमजोर हो जाती है, और जब नींव कमजोर हो जाती है तो इमारत गिर जाती है।